दोस्तों नमस्कार, आज हम आपको घड़ी की सुइयों के माध्यम से disaon ka gyan कराना सिखाएंगे। ऐसे तो हम सभी जानते हैं कि दिशाएं चार होती हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ। और यही तो न्यूज का भी पूरा वर्जन है। लेकिन किसी विशेष क्षेत्र की भौगोलिक परिस्थितियों और disaon ka gyan यदि करना हो और खास तौर से किसी क्षेत्र में ट्रैकिंग पर जाना हो, hiking के लिए जाना हो, तो वहां पर आठ दिशाएं महत्वपूर्ण हो जाती हैं, जिनका हम आपको क्रम से अध्ययन कराएंगे। दोस्तों, घंटा और मिनट की सुई इस समय नॉर्थ और साउथ पोल को दिखा रही है, अर्थात जहां 12 लिखा है वह नॉर्थ है और जो 6 लिखा है वह साउथ है। दोस्तों, इस समय घड़ी में नौ बज के पंद्रह मिनट हुआ है, अर्थात यह दिखा रहा है कि ईस्ट और वेस्ट की डायरेक्शन को। जहां पर घंटे की सुई है वह वेस्ट है और जहां पर मिनट की सुई है 3 की ओर वह ईस्ट है। इस तरह हमने चार disaon का अध्ययन कर लिया है, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ। चलिए अब हम आठ disaon का अध्ययन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारी आठ अन्य दिशाएं हैं north east, north west, south east और साउथ वेस्ट। तो इसका सबसे अच्छा तरीका है, आपका नॉर्थ ईस्ट यहां पर है और ये आपका नॉर्थ वेस्ट यहां पर है, जहां पर 10 की सुई में है, और साउथ ईस्ट यहां पर है और साउथ वेस्ट यहां पर है। अब हम इसको पोजीशन में घड़ी के अनुसार दिखाते हैं। इस समय जहां पर घंटे की सुई है, अर्थात 1 और 2 के बीच में, वह नॉर्थ ईस्ट की पोजीशन है, और जहां पर इस समय आ, 7 और 8 के बीच की सुई है वह आपका साउथ वेस्ट की पोजीशन है। यानी कि परफेक्ट जो पोजीशन है वो कुछ इस तरह से होगी, ऐसे और ऐसे, नॉर्थ ईस्ट, साउथ वेस्ट। चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं नेक्स्ट दो disaon की ओर। आप इस समय घड़ी में जो पोजीशन देख रहे हैं वो परफेक्टली आपके दो अन्य disaon की ओर को डायरेक्ट करती हैं। यहां पर है आपका नॉर्थ वेस्ट और इस पोजीशन में है आपका साउथ ईस्ट। इस तरह से हमने कुल मिलाकर आठ disaon का अध्ययन कर लिया है। आप इसको hiking, ट्रैकिंग के दौरान भी सीख सकते हैं। दोस्तों, हमें यकीन है कि आपको घड़ी की सुइयों के अनुसार disaon ka gyan पसंद आया होगा।